Hey all right and welcome to all in today's the Hindu news discussion. Now daily के बेसिस पर हम पेज वाइज डिस्कशन करते हैं और हर एक पर्टिकुलर न्यूज़ से ये बताते हैं पर्टिकुलर UPSC प्रीलिम्स और मेंस से कैसा क्वेश्चन पूछा जाएगा। नाउ सबसे पहले overall section Monday to Friday answer writing भी की जाती है। अभी जी एस फोर एथिक्स की आंसर राइटिंग हमारे ग्रुप पे चल रही है, राइट। और सबसे पहले चलिए ओवरऑल सेक्शन देख लेते हैं। हिमाचल प्रदेश में लैंडस्लाइड हुआ, लैंडस्लिप हुई और नौ लोग मारे गए। और वेस्ट बंगाल में कोविड नाइन्टीन की जो कितने लोगों की डेथ हुई वो ऑफिशियल डेटा से ज़्यादा है, ये है news. Particular national disaster response force को बुलाया गया महाराष्ट्र में भी और हिमाचल प्रदेश में भी, तो एनडीआरएफ को यहाँ से पढ़ेंगे। तेलंगाना के एक टेम्पल को वर्ल्ड हेरिटेज टैग मिला है, तो यहाँ पर देने वाला देखिए UPSC प्रीलिम्स में हम यहाँ पर क्या बोलेंगे, डब्ल्यूएचसी के बारे में कंप्लीट जानकारी ले लेंगे, यानी कि वर्ल्ड हेरिटेज कमेटी कितने मेंबर होते हैं, कौन-कौन होते हैं, कौन डिसाइड करता है, ठीक है, कैसे अभी डिप्लोमेटिक जीत हुई है भारत की तेलंगाना के इस टेम्पल को वर्ल्ड हेरिटेज टैग मिलने के बाद, ठीक है, क्योंकि रशिया भी था पूरे रेस में, नॉर्वे भी था पूरे रेस में, बट फिर भी किसको मिला, तेलंगाना के रंपा रमप्पा टेम्पल को मिला। ओके, चलिए मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के बारे में यहाँ से पढ़ेंगे। ड्रोन अटैक पंद्रह अगस्त अब आने ही वाला है, तो कैसे बचाएंगे। क्यूसेक किसकी यूनिट होती है, फ्लो ऑफ वाटर की, ठीक है, तो ये भी डिस्कस करेंगे। गोदावरी रिवर डिस्कस करेंगे। पेगासस कल आया था, कल भी संडे को हमने डिटेल में डिस्कस करवाया था, आज भी इसको डिटेल में डिस्कस करवाएंगे। और एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन जो होगी कि कौन खरीदता है, कौन क्लाइंट है, ये सब भी डिस्कस हम करने वाले हैं। इस पूरे इससे एनएफएसए को करूंगा, नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट को मैं आज पढ़ाने वाला हूं आपको इंडियन पॉलिटी का। ओके, फेक न्यूज़ पर ऑलरेडी हम फेब में जो है आंसर राइटिंग कर चुके थे, आज मैं आंसर राइटिंग के जो कॉपीज़ है वो भी दिखाऊंगा। और आई थिंक मैंने जो pr publication का फ्री ग्रुप है उस पर भी शेयर कर चुका हूँ, राइट। कोई टैप वाटर नहीं है, UPSC के लिए एग्जाम्पल की तरह यूज़ करेंगे, फिर वर्ल्ड की, फिर मनी वाइज न्यूज़ कर लेंगे। विदाउट मूविंग फर्दर आपको टेलीग्राम एप्लीकेशन डाउनलोड करनी है, सर्च बॉक्स में टाइप करना है at the rate P R publication, तो आप इस फ्री ग्रुप से ज्वाइन हो जाएंगे। ना यहाँ पर देखिए आज का जो ग्यारह फेब का क्वेश्चन था, आज का पूरा आर्टिकल फेक न्यूज़ पे है, तो disinformation is everywhere in India comment 150 शब्दों में करना था। यहाँ पर मैंने आंसर राइटिंग जो हमारे पेड यूज़र करते हैं वो भी शेयर कर दिया, तो आप इसे देख सकते हैं। बट विदाउट मूविंग फर्दर आप pr publication के साथ अपनी UPSC की तैयारी कर, कर सकते हैं। अफोर्डेबल प्राइसेस में yearly plan है सिर्फ फोर नाइन्टी नाइन रुपीज़ का, जिसमें एक साल तक current affair notes, daily answer writing, six to twelfth के नोट्स, फोन गाइडेंस आपको मिलेगी। अगर आप चाहते हैं तीनों प्लान एक साथ लेना तो नाइन नाइन्टी नाइन रुपीज़ में आप इसे अवेल कर सकते हैं। एनसीईआरटी टेस्ट सीरीज प्लान है सिक्स टू ट्वेल्थ और UPSC CSAT का वीडियो कोर्स है फोर नाइन्टी नाइन रुपीज़ का। लेना बहुत सिंपल है, दिए गए नंबर पर google pay फ़ोन पे करना है, जो भी पेमेंट करेंगे उसकी स्क्रीनशॉट सेम नंबर पर व्हाट्सएप करनी है और हम आपको अपने टेलीग्राम प्राइवेट ग्रुप से ऐड कर लेंगे। तो चलिए सबसे पहले देख लेते हैं, नौ लोग मारे गए बोल्डर हिट व्हीकल following Himachal landslip. आपने ये वीडियो इंस्टा में भी देखी होगी या यूट्यूब पे देख ली गई होगी, ऊपर से पूरे पहाड़ गिर रहे थे। अब ये चीज़ें होती कब हैं, देखिए जब मानसून आता है तो इनके बीच में गैप बन जाता है। अब जब मानसून बारिश चले जाती है और अचानक से धूप आने लग जाती है तो वो पूरे क्या हो जाते हैं, ड्राई हो जाते हैं, और ड्राई होने पर जो पत्थर है ऊपर से गिरने लग जाते हैं। ठीक है, ऐसा एक्सपीरियंस हमने भी किया है। हम जब यहाँ पर से दूसरे डिस्ट्रिक्ट ट्रैवल कर रहे थे, दो देखिए तीन डिस्ट्रिक्ट अगर मैं बात करूँ, तीन स्टेट, अब तो एक स्टेट नहीं रहा, बट हिमालयन स्टेट की बात करूँ, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड में तो ऐसे लैंडस्लिप होते रहते हैं। तो सेफ्टी अपने हाथ में ये है कि जब ऐसा टाइम आए, मानसून का टाइम आए, तो ट्रैवल करना अपने हाथ में ही सेफ्टी है, राइट। तो नौ टूरिस्ट जो आए थे वो मारे गए, fell on their van following a landslip near the Basteri in Kinnaur district of Himachal Pradesh on Sunday. और महाराष्ट्र में भी कुछ ऐसे ही हुआ, मानसून आ रहा है तो फ्लड आ सकता है, तो Uddhav for posting NDRF team in high risk areas, जहां पर बहुत ज़्यादा प्रोन एरियाज हैं वहां पर एनडीआरएफ टीम जाएगी, यानी कि नेशनल डिजास्टर रिस्पांस फोर्स की टीम जाएगी। हालांकि ये दो न्यूज़ अपने आप में अलग हैं, पर दोनों ही न्यूज़ किससे रिलेटेड हैं, डिजास्टर से रिलेटेड हैं। डिजास्टर मैनेजमेंट की जो मेरी बुक है वो आपको अमेजॉन प्राइम में, अमेजॉन किंडल में मिल जाएगी, राइट। और disaster management by pankaj bohra और pr publication आप सर्च करेंगे तो ऑलरेडी कुछ तीन चार वीडियोस हमने अपलोड कर दी हैं और पूरी बुक भी आपको उसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, राइट। तो एनडीआरएफ आज हम डिस्कस कर लेते हैं। नाउ सबसे पहले पढ़ लेते हैं NDRF, what is National Disaster Response Force. UPSC general studies paper three disaster management में ये पूछा जाएगा। ये फोर्स है बार बटालियन, करीबन करीबन बारह सौ पर्सन होते हैं, each dedicated for rescuing protecting human lives, और जब भी ऐसा डिजास्टर आता है। और बार बटालियन में आपको बीएसएफ के जवान मिल जाएंगे, सीआरपीएफ के जवान मिल जाएंगे, सीआईएसएफ, आईटीबीपी और एसएसबी के। किस मिनिस्ट्री के अंदर काम करती है? मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंदर काम करती है। नाउ तो पहली न्यूज़ हमारी पूरी क्लियर हो चुकी है। यहाँ से हमने सिर्फ प्रीलिम्स के लिए एनडीआरएफ जानना था और मेंस के लिए एनडीआरएफ जान लिया है। Second news, Telangana temple gets world heritage tag. और भारत की ये जीत है क्योंकि यार नॉमिनेशन तो 2014 से ही इस टेंपल को किया गया था, बट अभी लाइन जो ऑर्डर में थे, रशिया भी था, नॉर्वे था और बहुत सारी कंट्रीज थी जिस पर हमारी डिप्लोमेटिक जो जीत हुई है। थर्टीन सेंचुरी का रमप्पा टेम्पल जो है प्लामपेट तेलंगाना में है, ठीक है, अपने बेसिस पर इसको प्रोनाउंस कर लीजिएगा, राइट। जो साउदर्न एस्पिरेंट है साउदर्न स्टेट के, वो तो आराम से इसको जानते होंगे, राइट, तेलंगाना में जो रहते हैं, राइट। तो इसको वर्ल्ड हेरिटेज साइट का टैग मिल चुका है, यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट का।
जब मीटिंग चल रही थी, ऑनलाइन मीटिंग में ये डिसाइड किया गया वर्ल्ड हेरिटेज कमेटी के द्वारा, ये ऑनलाइन मीटिंग इन फूजो चाइना से ये डिसीजन लिया गया कि इसको बनाया जाएगा। और इंडिया का ये थर्टी नाइन्थ वर्ल्ड हेरिटेज साइट है और सेवनटीन कंट्रीज़ का इसमें कंसेंसस था कि मिलके इन्होंने डिसाइड किया, right. Built by Recherla Senapati Rudraya, a general of Kakatiya king. और आप सबको पता होगा जो हमारी साउदर्न स्टेट वाली हिस्ट्री है, ठीक है, काकाटिया किंगडम है और बहुत सारे किंगडम्स जो साउदर्न पैरेलल जैसे नॉर्थ में चल रहा था चंद्रगुप्त मौर्य, वैसे ही पैरेलल में जो जो आ, हमारी डायनेस्टी चल रही थी उसके बारे में बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। इसलिए बहुत बार जो बच्चे प्रेफर भी करते हैं कि सर हम तमिलनाडु हिस्ट्री की बुक पढ़ लें, इलेवन ट्वेल्थ नाइन टेंथ, ये भी उनके मन में रहता है, राइट। तो ये एक प्राउड की बात भी है इंडिया के लिए। बट क्वेश्चन यहाँ से हमारा कैसे आएगा, मैं तीनों क्वेश्चन को डिटेल में बताता हूँ। Ramappa temple, world heritage site और डब्ल्यू एच सी, तो तीनों को ही मैंने नोट्स आपको दे दिए हैं यहाँ पर और तीनों को ही हम डिस्कस कर लेते हैं। नाउ सबसे पहले बात करते हैं Ramappa temple, dedicated to Lord Shiva, Palampet village around 67 kilometre from the city of Warangal, Telangana से सड़सठ किलोमीटर दूर है। विलेज का नाम है Palampet village, also famous as Ramalingeshwara temple, इसको रामलिंगेश्वरा टेम्पल भी कहते हैं। और किसने बनाया था? रचेरल रुद्र ने बनाया था। जो मैंने पर्टिकुलर न्यूज़पेपर में आया है उसके ही पूरे नोट्स आप लोगों को दे दिए गए हैं, ठीक है। काकातिया किंगडम से थे और ट्वेल्थ सेंचुरी में बनाया गया, ट्वेल्व थर्टीन सेंचुरी एडी में। Kakatiya dynasty was the South Indian dynasty that ruled Andhra Pradesh in India from the 1083 CE common era to 1323 common era तक उन्होंने रूल किया। Temple has its name after its sculpture. Temple का नाम जो है किसके नाम पर पड़ा? उनके स्कल्प्टर के बेसिस पर पड़ा, Ramappa, right. It falls under the protection of Kakatiya Heritage Trust that has been pushing it for World Heritage Tag since 2012। अब काकतीया हेरिटेज ट्रस्ट, हर जगह ट्रस्ट बनता है, टेम्पल का ट्रस्ट बनता है जहां पर पैसे चढ़ाए जाते हैं उस ट्रस्ट को जाते हैं वो, तो वहां पर भी काकतीया हेरिटेज ट्रस्ट है। और बार बार वो 2012 से ही, हालांकि 2014 में नॉमिनेशन मिल चुका था इसको, और 2012 से ही ये ट्रस्ट बोल रहा था कि इसको वर्ल्ड हेरिटेज साइट का दर्जा मिलना चाहिए। अब तो इसको प्रोटेक्ट करने में जी जान लगा दिया जाएगा, वह यूनेस्को से पैसे भी मिलेंगे भारत सरकार को। For the year 2019 it is the only nomination for the world heritage site selection process from India. 2019 से तो सिर्फ एक ही था, हालांकि ये प्रोसेस 2014 से शुरू हो चुकी थी, बट प्राउड वाली बात है तो मिल चुका है। यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स होता क्या है? यूनेस्को का seeks to encourage the identification, protection and preservation of cultural और नेचुरल हेरिटेज को प्रोटेक्ट करना यूनेस्को का काम है।
This is embodied in the international treaty called the. अब यहाँ पर ये बात की गई है, यूनेस्को ने 1972 में एक ट्रीटी को ऑप्ट किया था, उसका नाम है convention concerning the protection of the world cultural and natural heritage. ठीक है, यहाँ पर देखिए ये सबसे बड़ा बात है, World Heritage Fund provide about 4 million annually to support activities to preserve monuments that required international assistance. देखिए फंडिंग भी मिलती है उनको, ठीक है, ताकि और अच्छे से इसको कंजर्व किया जाए और अच्छे से इसको प्रोटेक्ट किया जाए। World Heritage Committee allocates funds according to urgency of request, priority being given to the most threatened sites. जहाँ पर थ्रेटेंड है उसको ज़्यादा फंडिंग मिलेगी, बट फंडिंग मिलती है। बट बात ये आती है कि अब डब्ल्यू एच सी होता क्या है। प्रीलिम्स में बहुत पॉसिबल चांसेस हैं कि यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज के बारे में ना पूछा जाए, बट जो कमेटी डिसाइड करती है किसको मिलना चाहिए, किसको, आ, टैग देना चाहिए, वो पूछी जाएगी आपसे प्रीलिम्स में। नाउ डब्ल्यू एच सी यानी कि यूनेस्को का World Heritage Committee is composed of representative of 21 states parties to the World Heritage Convention who meet annually. <coughs> Sorry, तो 21 पार्टीज हैं जो वर्ष में एक बार मिलती हैं। कन्वेंशन कंसर्निंग जो 1972 में ये ऑप्ट किया था यूनेस्को ने, उसके बेसिस पर। It is based on the premise that certain places on earth are outstanding universal value, जिनकी बहुत तगड़ी वैल्यू है, should therefore form part of common heritage of humankind. और वो मतलब एक ऐसी प्लेस को, एक ऐसी जगह को, एक प्राकृतिक जगह को या मैन मेड जगह को ऐसी जगह चुनते हैं जो सभी के लिए कॉमन हो, जो सभी के लिए मतलब इक्वल वैल्यू दे। और वैल्यू से ही देखिए, अगर आप देखेंगे चाहे बिल गेट्स हो, सत्य नडेला हो, आ, मार्क जुकरबर्ग हो, इन ये सब वैल्यू पे काम करते हैं। अपनी वैल्यूज़ होती हैं कुछ। वैल्यूज़ मतलब होता है अपने आप से, आ, अपने आप पे, मतलब अपने आप से झूठ ना बोलना, अपने आप पे सच के उस पे चलना। तो वैल्यूज़ होती हैं, सब लोगों की एक एक वैल्यूज़ होती होंगी। कोई बोलता होगा मैं झूठ नहीं बोलता हूँ, तो ये आपकी यूएसपी है, आपकी वैल्यू है, ठीक है। कोई, आ, कहता होगा यूपीएससी एस्पिरेंट मैं छः घंटे हमेशा देता हूँ तो देता हूँ, चाहे दादा की शादी हो या भाई की शादी हो, राइट। तो ये आपकी वैल्यूज़ होती हैं। तो सिमिलर यूनिवर्सल वैल्यूज़ हर एक पर्टिकुलर चीज़ की भी होती है जो डब्ल्यू एस सी आइडेंटिफाई करता है। जनरली वो ऐसा होना चाहिए, या तो नेचुरल होना चाहिए या कल्चरल साइट होनी चाहिए, which can be considered for the inscription on the World Heritage list. The committee is in charge of implementing the convention. Convention को इम्प्लीमेंट करने का कमेटी ही काम करती है। 21 रिप्रेजेंटेटिव होते हैं, राइट। तो दूसरी न्यूज़ भी हो चुकी है, इसमें हमने डिटेल में डिस्कस कर लिया है तीनों ही चीज़ को जो जो हमसे पूछे जा सकते थे, राइट। चलिए अब बात करते हैं नेक्स्ट की, और नेक्स्ट है ministry of home affairs. Independent day से पहले एमएचए यानी कि मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने ऑर्डर रिलीज किए। बोला गया कि ड्रोन अटैक को हम कैसे बचा सकते हैं। यार इससे पहले जम्मू एंड कश्मीर में हुआ था ड्रोन अटैक, हालांकि कुछ लोग मारे नहीं गए थे, कोई, कोई भी लोग मारे नहीं गए थे, कोई लोग भी हमारे जवान शहीद नहीं हुए थे, सिविलियंस मारे नहीं गए थे। बट एमएचए के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। ये सब एमएचए के अंदर आता है, इंटरनल सिक्योरिटीज़। एमएचए अपने आप में ही बहुत बड़ा पद है मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स का। अमित शाह जो हैं अभी उनके मिनिस्टर हैं, union minister. The ministry of home affairs is discharge multifarious responsibilities, यानी कि सेंटर स्टेट के रिलेशन देखो, बॉर्डर मैनेजमेंट देखो, इंटरनल सिक्योरिटी देखो। अगर मैं कहूँगा कोविड नाइन्टीन किसके अंदर आएगा तो मैं कहूँगा मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के ही अंदर आएगा, क्योंकि वहाँ पर भी बॉर्डर मैनेजमेंट था, एक जगह से लोग दूसरी जगह जा रहे थे, सेंटर स्टेट रिलेशन भी था, यूनियन टेरिटरी को रोकना, सीआरपीएफ सीएपीएफ जवान को मैनेज करना, Disaster Management को मैनेज करना, ये सब किसके अंदर आता है? मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के ही अंदर आता है, राइट। और एक और चीज़, कॉन्स्टिट्यूशन में ये लिखा गया है कि सेंट्रल गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट को हमेशा प्रोटेक्ट करेगी जब भी एक्सटर्नल एग्रेशन होगा, राइट। तो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ही क्यों आया समझ में आ गया ड्रोन अटैक में, इंटरनल सिक्योरिटी, ये सब जो भी ये की पॉइंट आएंगे तो एमएचए ही रिस्पॉन्सिबल होगी। ना यहाँ पर देखिए जैसे जैसे मानसून चल रहा है यार वैसे वैसे खतरा और बढ़ रहा है। गोदावरी नदी में बाढ़ भी आ सकती है। आंध्र प्रदेश ने इश्यू किया है फ्लड अलर्ट। कल ही हमने पढ़े थे आईएमडी के फ्लड अलर्ट। बताइए ऑरेंज को, ऑरेंज अलर्ट को एक और चीज़ कहते हैं, वो क्या है उसका नाम बताइए। दूसरा सबसे ज़्यादा कौन कौन से कलर कोडेड होते हैं ये बता दीजिए सिर्फ, क्योंकि ये कल ही मैंने करवाया है, ठीक है। चलिए दस lakh cusec of water being discharge. Cusec क्या होता है? क्यूसेक यूनिट होती है, यूनिट होती है फ्लो ऑफ वाटर की, कितनी तेज़ी से पानी बह रहा है। अगर आपने देखा होगा बारिश आ जाती है तो वाटर फ्लो अपने आप में ही बढ़ जाता है। और इसके साथ साथ चलिए ये तो ठीक है कि आ, इसके देखिए यहाँ पर भी एनडीआरएफ आया जो हम पहले कर चुके हैं। यहाँ पर कोल जो प्रोडक्शन है बहुत ज़्यादा हिट हुआ है, राइट। नाउ स्टार्ट करते हैं आज के एडिटोरियल। सबसे पहला एडिटोरियल है क्या मानसून से रिलेटेड है। जैसे महाराष्ट्र में इतना ज़्यादा मानसून आता है, घर के अंदर पूरा पानी फैल जाता है, तो उसके रिगार्डिंग ये है। हालांकि इसका हम ना ही प्रीलिम्स में यूज़ कर सकते हैं ना ही मेंस में, क्योंकि ऐसे ही रैंडम फैक्ट यहाँ पर दिए गए हैं कि पिछले वर्ष से यहाँ पर ज़्यादा रेनफॉल हुई है। IMD data on the regional distribution ये बोला जा रहा है southern peninsula has seen 29% more rain from June one to July 25, ठीक है, यही चीज़ें यहाँ पर दी गई हैं। महाबलेश्वर है, महाराष्ट्र है, यहाँ पर बहुत ज़्यादा रेनफॉल हुई है। और पूरे ही आर्टिकल में ये पूरी ही चीज़ें 2018 2019 कितना ज़्यादा हुआ है यही पूरी डिस्कस की गई हैं, जो कि रैंडम फैक्ट आपसे पूछे नहीं जाते हैं। तो पहला आर्टिकल आप ऐसे ही क्रॉस कर सकते हैं, ना ही इसको पढ़ने की ज़रूरत है ना ही नोट्स बनाने हैं।
सेकंड है। अब सेकंड तो हम तब डिसाइड करेंगे। अभी देखिए आरबीआई का मैं आपको बता देता हूँ क्रिप्टो करेंसीज, आपको कमेंट बॉक्स में क्रिप्टो करेंसीज कौन कौन सी हैं वो लिखनी है, ठीक है। बिटकॉइन है, ईथर है, ये मैं आपको बता देता हूँ, बाकी आप दूसरी लिखें। अभी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के जो डेप्यूटी गवर्नर हैं टी रविशंकर जी, स्पीच दी, उन्होंने बोला कि आरबीआई यानी कि हम रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जो हमारी इंडिया की सेंट्रल बैंक है, अब ज़्यादा से ज़्यादा फोकस कर रही है किस पे, which could be implemented with little or no disruption, किस पे, क्रिप्टो करेंसी को एक करेंसी बनाने में, डिजिटल करेंसी बनाने में, भारत की खुद की डिजिटल करेंसी बनाने में आरबीआई कर रही है, जो कि लीगल भी होगी, राइट, यानी कि हम आप इसको यूज़ कर सकते हैं। बट उसके साथ साथ प्राइवेट क्रिप्टो करेंसीज भी हैं, जैसे bitcoin, ether has spooked central bank throughout the world and pushed the case for official digital currencies. अब बिटकॉइन और इतने ज़्यादा ये अचानक से बूम हुए, तो इसके चलते हुए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को भी लगा कि हाँ नहीं, हमें डिजिटल करेंसी बनानी चाहिए खुद की भी, right. But when while official digital currency can borrow the underlying technology feature of private cryptocurrency, they significantly different from the latter in the philosophy and goals. हालांकि हालांकि एक प्राइवेट क्रिप्टो करेंसी और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जो बनाएगा वो सेम क्रिप्टो करेंसी होंगी, बट इसके प्राइवेट के प्रिंसिपल्स अलग होंगे, आरबीआई के प्रिंसिपल्स अलग होंगे, इनका गोल अलग होगा, इनका गोल अलग होगा। सबसे ज़्यादा रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया तो यही चाहेगी जो हमारे कस्टमर है, हमारे जो इंडियन सिटीजन है, वो लोग ट्रैप में ना फंसे, राइट, क्योंकि डिजिटल लिटरेसी भी उसके लिए बढ़ाने की ज़रूरत पड़ेगी, राइट। तो एट द एंड हमने यही पर देखा कि अभी आरबीआई किस पर काम कर रही है, डिजिटल करेंसी पर काम करती है, और बहुत पॉसिबल चांसेस हैं कि ये यूपीएससी मेंस में इसका क्वेश्चन पूछा जाए कि डिजिटल इंडिया की जो आरबीआई अभी जिस पर काम कर रही है डिजिटल इंडियन करेंसी पे, उसके प्रोज और कौन से क्या हो सकते हैं, ठीक है। तो इस पर हम डिस्कस करेंगे, बट जैसे जैसे और आर्टिकल ये पब्लिश होते रहेंगे हम इस पर एक आंसर राइटिंग भी करेंगे, क्योंकि अभी तो हमारी चल रही है जी एस फोर एथिक्स की आंसर राइटिंग, वो भी केस स्टडी की, और ऑलमोस्ट हमने तीन से चार साल का पूरा कर लिया है। कल ही के जैसा आया है रैंडम फैक्ट पेगासस के बारे में। चलिए इतना ज़्यादा ये वही चीज़ें हैं, कितना सर्विलांस कर सकता है, किसको देता है, मैं इसको पेगासस नोट्स के फॉर्म में भी पढ़ाता हूँ, और उसके साथ साथ और दूसरी भी गवर्नमेंट ये दूसरी सर्विलांस जुडिशरी इसमें क्या कर सकती है वो भी डिस्कस करेंगे। पेगासस जितनी जानकारी प्रीलिम्स के लिए हो सकती है हम नोट्स से कवर करेंगे, जो जानकारी एक्स्ट्रा है हालांकि कल के न्यूज़पेपर में आपने पढ़ ली होगी, बट फिर भी आज हम डिस्कस करेंगे। पेगासस मैलिशियस सॉफ्टवेयर है, स्पाईवेयर है, इजराइल के एनएसओ ग्रुप ने ये बनाया है, और इजराइल का कानून ये कहता है कि सिर्फ हम जनरली सॉवरन गवर्नमेंट को ही देंगे, जैसे भारत है, रशिया है, अजरबैजान है, इन सबको जो है इजराइल ने दिया हुआ है, सऊदी अरेबिया को दिया हुआ है ये पेगासस, राइट। तो पेगासस जो डेवलप किया गया इजरायली एक कंपनी है एनएसओ ग्रुप के द्वारा 2010 में, 2016 में इसमें और ज़्यादा फिशिंग के बेसिस पे, जिसे वन क्लिक अटैक भी कहते हैं, ये किया गया। इसमें और ज़्यादा एडवांस में किया गया, जिसको बोला गया जीरो क्लिक अटैक, यानी कि 2019 में व्हाट्सएप ने एक डेटा रिलीज किया था कि पेगासस आपके फ़ोन में घुस सकता है, चाहे आईओएस हो या एंड्रॉयड हो, ब्रीच कर सकता है आपकी सिक्योरिटी को, राइट। मतलब सिर्फ आप कुछ भी ना करें मिस्ड कॉल से बिना उसके, और आपका माइक्रोफोन, आपका कैमरा, ये सब कंट्रोल किया जा सकता है। इसके साथ साथ साठ से ज़्यादा क्लाइंट हैं पेगासस का, जो अभी तक डील आई है चालीस से ज़्यादा कंट्रीज़ में साठ से ज़्यादा क्लाइंट पेगासस के हैं। और जनरली ये याद रखें ये सरकारों को ही दिए जाते हैं। तो अभी जो ये सर्विलांस किया जा रहा है वो इंडियन सरकार के द्वारा ही किया जाएगा। हालांकि ऑफिशियल ना ही भारत सरकार डिनाई कर रही है कि हमने लिया है, ना ही एक्सेप्ट कर रही है कि हमने नहीं लिया है। अब सरकार ने रिसेंट जो पेगासस से बचने के लिए या दूसरे, मैं कहूँगा पेगासस या दूसरे हैकिंग से बचने के लिए क्या किया है। पहला है cyber Surakshit Bharat initiative, national cyber security coordination centre, cyber Swachh Kendra 2017, national cyber crime reporting portal, I four C, legislation कौन कौन से कानून है, I T act 2000, personal data protection bill 2019 और बुदापेस्ट कन्वेंशन भी, जो कि इंडिया भारत जो है सिग्नेटरी नहीं है, 2004 में कन्वेंशन था साइबर क्राइम का। ये यूपीएससी प्रीलिम्स में एक लाइन में पूछा जाएगा, कंप्लीट डिटेल दे चुके हैं और यही आपसे पूछा जाएगा। नाउ जो सेकंड एडिटोरियल है वो है India's military convergence formula, right. यहाँ पर बात की जा रही है यार चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ है, इंडियन एयरफोर्स है, आर्मी है और नेवी है। तो यानी कि आप कह सकते हैं कि अफगानिस्तान वाला बॉर्डर, चाइना वाला बॉर्डर, पाकिस्तान वाला बॉर्डर, तो हम सिर्फ ऐसा भी नहीं है कि तीनों आर्मी को मिल के काम करना पड़ेगा। ऐसा नहीं है कि सिर्फ जो हम स्ट्रॉन्ग कर लें सिर्फ एयरफोर्स को, हमारी ज़रूरत है। देखो अगर इंडियन एयरफोर्स है वो विक्ट्री हमें तभी दिला पाएगी जब हमारी इंडियन आर्मी और जो नेवी है वो स्ट्रांग होल्ड बनाए रखे। तो पूरे आर्टिकल में यही चीज़ें दी गई हैं आर्मी से रिलेटेड, डिफेंस से रिलेटेड। हालांकि डिफेंस टेक्नोलॉजी में मिसाइल पूछी जाती हैं आपसे प्रीलिम्स में, ना कि ये पूरा, ठीक है। बट हमें वही है कि यार अभी इंडियन एयरफोर्स में बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारे अपॉइंटमेंट होने बाकी हैं। स्क्वाड्रन 25% शॉर्ट है, फाइटर स्क्वाड्रन 400 pilots, almost 10% of their authorise strength further aggravates this. मतलब इंडियन एयरफोर्स में अभी और ज़्यादा स्ट्रांग होल्ड बनाने की ज़रूरत है। ओवरऑल जो हमारा ये आर्टिकल है कोई काम का है? बिल्कुल भी नहीं। प्रीलिम्स और मेंस में डायरेक्टली क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा। इंडिया फूड सिक्योरिटी रिस्पॉन्स, जैसे जैसे कोविड नाइन्टीन बढ़ा, हालांकि देखिए भारत की फूड सिक्योरिटी के बारे में इंडिया की हंगर इंडेक्स पर रिपोर्ट तो कम है बहुत ज़्यादा, but the state of food security and nutrition ये आपको लिखना है। करीबन करीबन tenth of the Estimate that around a tenth of the global population up to 81 crore person were under nourished last year, पिछले ही साल यानी कि कोविड नाइन्टीन के टाइम में। मैं बात करूंगा भारत के ग्रीन रेवोल्यूशन के टाइम से ही बहुत अच्छा हम प्रोडक्शन करते आए हुए हैं, चाहे सीरियल्स हैं, क्रॉप्स हैं, कुछ भी, राइस, वीट, ये सब चीज़ें। बट कोविड नाइन्टीन की वजह से हमारा जो पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम है थोड़ा सा बिगड़ गया है, थोड़ा सा क्या बहुत ज़्यादा बिगड़ हमारा गया। तो इसके चलते हुए कहीं ना कहीं N F S A, national food security act पे हमें ज़्यादा ध्यान देना पड़ेगा। हालांकि प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना के अंतर्गत फ्री में राशन दिया जा रहा था, बट एन एफ एस ए होता क्या है इसको जान लेते हैं इस पूरे आर्टिकल से। National Food Security Act 2013, Indian polity. National Food Security Act was introduced by Government of India in 2013. ये रिस्पॉन्सिबल है सब्सिडाइज्ड फूड ग्रेन्स देने के लिए। अगर आपको राशन शॉप में कम दामों में चावल गेहूं मिलते हैं तो उसका एक ही मकसद है एन एफ एस ए, यानी कि नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट 2013। स्कीम जैसे mid day meal, P D S, I C D S, ये इसी एक्ट के अंदर कवर होती है और सभी राज्यों में, सभी केंद्र शासित प्रदेशों में ये जो स्कीम है कवर है। State wise determined by NITI Aayog on the basis of 2011-2012 के हाउस होल्ड सर्वे के बेसिस पर किया जाता है। और एक्ट लीगली रूरल एरिया में 75% और वहीं अर्बन शहरी क्षेत्र में 50% सब्सिडाइज फूड देता है। मतलब कानूनी तौर पर आपको ये राशन शॉप से मिलेगा तो ये कानूनी हक है आपका, ठीक है, जो आपको पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन शॉप से मिलता है। ग्रामीण क्षेत्र में लीगली इस एक्ट को कितना देना है, 75% और शहरी क्षेत्र में 50%। मतलब 50% जनता तो अच्छी होगी ना, सिंपल सी बात है शहरी क्षेत्र में, बट वहीं 75% रूरल एरियाज में। और दो थर्ड जो पॉपुलेशन देयरफॉर इस एक्ट के अंदर कवर है, बट बहुत सारे लोगों के बाद राशन कार्ड, आधार कार्ड में एरर होते हैं, तो इसके ये कुछ नेगेटिव चैलेंजेस भी हैं। देखिए आज का आर्टिकल है are laws and technology a solution to fake news. क्या फेक न्यूज़ के लिए कानून बनाना या टेक्नोलॉजी कोई एक सॉल्यूशन है? मैं कहूँगा यार यहाँ पर हिस्टोरिकल थिंकिंग, एजुकेशन आनी चाहिए। जैसे यहाँ पर अभी हाल में ही बहुत सारी जो सोशल मीडिया कंपनी है millions of dollar artificial intelligence में खर्च कर रही हैं ताकि फेक न्यूज़ का जो प्रोलिफ्रेशन है इतनी ज़्यादा बढ़ रही है वो कम हो सके। तो हमें लीगल सिस्टम तो चाहिए ही चाहिए, उसके साथ साथ अगर मैं एआई के बारे में बात करूं, यार एआई थोड़ा सा होता क्या है, ओवररेटेड है। एआई क्यों? अगर किसी को ट्रेन करना हो एक एआई मॉडल को तो कंप्यूटिंग एनर्जी पावर बहुत ज़्यादा चाहिए, और आप मानेंगे नहीं तो आप एआई एआई की बात करते हैं, बट हमारा छः लाख छप्पन हज़ार तीन सौ सैंतालीस किलो वाट आवर ये वेस्ट हो जाता है। इतनी एनर्जी की ज़रूरत होती है, इतना किलो वाट आवर की एनर्जी हमने प्रोड्यूस करनी पड़ती है। और इवन उसके साथ कार्बन डाइऑक्साइड का इमिशन जो कि एक ग्रीन हाउस गैस है, एआई को एक सेट ऑफ मॉडल ट्रेन करने के लिए इतना ज़्यादा खर्चा, इतना ज़्यादा सी ओ टू का इमिशन होता है, राइट। तो फेक न्यूज़ एक डिसइंफॉर्मेशन है जो रियलिटी तो नहीं है, बट इसको फैक्ट की तरह पेश किया जाता है। तो मैं यहाँ पर ये कहूँगा कि एनसीईआरटी का जो करिकुलम है वो हल्का सा चेंज होना चाहिए। स्टेट का जो है मेमोराइजेशन कंटेंट पे है, रटने वाला जो है ये वो करे रहते हैं। तो जहाँ पर हमने रटने वाला कंटेंट शेयर करते रहे या स्टेट में ये पढ़ाया जाता है तो हम फेक न्यूज़ और रियल न्यूज़ में डिफ्रेंशिएट नहीं कर पाएंगे। तो पहला सॉल्यूशन क्या है, एनसीईआरटी के साथ साथ स्टेट बोर्ड का करिकुलम भी जो कि नॉन मेमोराइजेशन ऑफ कंटेंट के बेसिस पे हमने बनाना चाहिए। दूसरा सॉल्यूशन आर्टिकल 51 ए, उस पर यह बोला गया है कि हर एक बंदे को साइंटिफिक टेम्पर डेवलप करना पड़ेगा। अब जिसने पॉलिटी पढ़ी है उसमें उसका मतलब समझ में नहीं आया होगा। साइंटिफिक टेम्पर यही है कि लॉजिकल थिंकिंग होनी चाहिए हर एक पॉइंट। आपसे मैं कह रहा हूँ कि ये नहीं आएगा तो आपको सोचना चाहिए कि सर क्यों कह रहे होंगे ये नहीं आएगा, क्योंकि प्रीवियस ईयर में ऐसे क्वेश्चन नहीं पूछे जाते हैं उसके बेसिस पर। तो यहाँ पर हमारा ये साइंटिफिक टेम्पर है, राइट। हिस्टोरिकल थिंकिंग अच्छी होनी चाहिए। हिस्टोरिकल थिंकिंग में यानी कि हमारा सिलेबस अच्छा होगा, evidences, validity, point of view, source, इससे पहला कैसा रहा था, कॉन्टेक्स्ट कैसा है, कोई फैक्ट है क्या, इसके बेसिस पर हम किसी एक फेक न्यूज़ को जज कर सकते हैं। ओके, फेक न्यूज़ को जज कर सकते हैं। जैसे एक एग्जांपल मैं यहाँ पर कहूँगा कि आ, जो है ब्राज़ील में, ब्राज़ील में, ठीक है, ब्राज़ील में भगवान राम गए थे, ठीक है, तो आपको पता है, चलो जिनकी रियलिटी है बुद्ध भगवान, मैं कहूँगा ब्राज़ील में बुद्ध भगवान गए थे, नहीं, आपको पता है नेपाल से आए, हिस्ट्री आपने पढ़ी है, ठीक है, इंडिया गया, बिहार, यहाँ पर उन्होंने प्रमोट किया, ठीक है, तो आपको पता चला क्या ब्राज़ील गए हैं, आपने कैसे करा? मैं कहूँगा बुद्ध भगवान ब्राज़ील भी गए थे एक बार, उन्होंने जो वहाँ के रेन फॉरेस्ट है, अमेजोन रेन फॉरेस्ट, उनको बहुत अच्छा फल दिया था, वहाँ से फल तोड़े थे। आप मान लोगे क्या? नहीं मानोगे। क्यों नहीं मानोगे? क्योंकि आपको पता है कि यार आपकी हिस्टोरिकल थिंकिंग मुझसे ज़्यादा तगड़ी है। आपने जस्ट ही पढ़ के आए हो, अभी सुबह सुबह छः बजे उठे हो, छः बजे उठ के आपने ये गौतम बुद्ध के बारे में पढ़ा है, ठीक है, गौतम बुद्ध के बारे में पढ़ा है, जैन धर्म के बारे में पढ़ा है, बुद्ध धर्म के बारे में पढ़ा है, तो आप अपनी, आप कहीं ना कहीं डाउट खाओगे। एक बार मैंने बोल भी दिया तो आपको डाउट लगेगा कि ब्राज़ील में तो नहीं गए होंगे, क्योंकि आपको पता है कहाँ कहाँ वो गए थे। इसी को कहते हैं historical thinking, right. I think ये कर चुके हैं, बट इसके साथ साथ हम फेक न्यूज़ के बारे में एक कंप्लीट न्यूज़ मैं आपको देता हूँ। बात यह आती है कि यार पूछा कैसा क्वेश्चन जाएगा, क्योंकि न्यूज़पेपर तो सभी पढ़ लेते हैं यार। फरवी का देखो question, disinformation is everywhere India, comment करना है, और यहाँ पर इन्होंने लिखा है देखो डिसइंफॉर्मेशन के बारे में, डिसइंफॉर्मेशन या fake news and news story created in the deliberately misinformation, it spread via traditional print broadcasting. इससे 2018 में 20 people were killed as a result of misinformation circulated on social media. Causes क्या होते हैं, sharing the without the checking authenticity, legislation अच्छा नहीं है, मीडिया एथिक्स अच्छे नहीं है, कंसर्न क्या है, impact of real news इन्फ्लुएंस द वोटर माइंड को इन्फ्लुएंस कर सकती है। सॉल्यूशन क्या हो सकते हैं? अवेयरनेस बढ़ाओ, थ्रेशोल्ड बढ़ाओ, स्ट्रिक्ट रूल्स बनाओ, independent agency to check authenticity credibility of sources. Government के इनिशिएटिव कौन कौन से हैं? Linking Aadhaar to social media, in Kerala fake news classes conduct in government school. देखो कितना तगड़ा यहाँ पर ये। अब क्या ये हर बार आएगा क्या ये वाला पॉइंट? नहीं, आज के पॉइंट में नहीं डाला था। तो इसीलिए होता है डेली न्यूज़पेपर पढ़ना कितना ज़्यादा ज़रूरी है, आप सबको पता होगा। अब इन्होंने जो लिखे हैं वो आज के उसमें नहीं होंगे, आज के उसमें जो है उन्होंने नहीं लिखे होंगे। तो हिस्टोरिकल थिंकिंग ये ऐड कर देना और बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर ऐड कर देना, राइट। नाउ यहाँ पर टैप वाटर की ज़रूरत है। पैंतीस प्रतिशत गवर्नमेंट स्कूल आंगनबाड़ी के पास कोई टैप वाटर नहीं है। हालांकि देखिए जल जीवन मिशन चला दिया गया था, फिर भी उसके बाद आंगनबाड़ी में टैप वाटर नहीं है। तो ये वाला आप ये यूज़ करते रहना अपनी आंसर राइटिंग में कि हमें इसकी ज़रूरत है टैप वाटर बढ़ाने की। नाउ जल जीवन मिशन, राजस्थान ने डिमांड की है कि हमें ज़्यादा असिस्टेंस मिलना चाहिए। Jal Jeevan mission seventy third independence day पंद्रह अगस्त दो हज़ार उन्नीस में रेड फोर्ट से चलाया गया। इसका मेन एम यही था कि सभी लोगों को टैप वाटर देना। The mission is based on community approach, looks Jan Andolan for water, सभी लोगों ने मिलकर काम किया। फंडिंग पैटर्न वो नाइन्टी टेन हिमालयन स्टेट के लिए, फिफ्टी फिफ्टी बाकी स्टेट के लिए, ठीक है। इसमें स्टेट लेवल पर सेंट्रल लेवल पर काम किया जाता है। और गांधी जी का ग्राम स्वराज अंडर जल जीवन मिशन को फॉलो किया जा रहा है और सभी लोगों को यहाँ पर मिल के काम करेंगी, महिलाएं काम करेंगी। और इसमें मेन कंपोनेंट वही है वाटर सप्लाई, वाटर सोर्स का और ग्रे वाटर का, यानी कि डोमेस्टिक वेस्ट वाटर का। वर्ल्ड लेवल पर बात कर लेता हूँ। China Pakistan outline joint action to align Afghanistan strategy. किस तरह से अफगानिस्तान की पॉलिसी फ्रेम करनी चाहिए, चाइना और पाकिस्तान मिलकर अभी काम कर रहे हैं। अट्ठाईस लोग अब एबडक्ट कर लिए गए हैं नाइजीरिया में, ठीक है। Pakistan ban domestic air travel for unvaccinated, वो ये जिसने वैक्सीन नहीं लगाई है वो ट्रैवल नहीं कर सकता पाकिस्तान में, ऐसा बोला गया। यूएस में वाइल्ड फायर लगी है और ये मनी वाइज है, इसको नहीं पढ़ना है। तो कंप्लीट एनालिसिस कर चुके हैं। नो यहाँ पर कुछ कमेंट देख लेते हैं। सर यूपीएससी के लिए कॉलेज टाइम से कैसे स्ट्रेटेजी होनी चाहिए इसके बारे में कुछ बता सकते हैं आप प्लीज़? बिल्कुल सृष्टि, आप गिवन नंबर पे मैसेज कीजिए, व्हाट्सएप मैसेज, ठीक है, जो हम इनिशियल में बताते हैं, हम आपको गाइड करेंगे। Sir please suggest book for world history, ठीक है। देखिए मैकग्रिल की ही एक आती है नॉर्मन लॉ, तो उसको एक बार चेक कर लेना आप। हाय सर प्लीज़ माइक थोड़ा अच्छे से यूज करो, वॉइस कम। चलो इसको हम करेंगे। सर आपकी न्यूज़पेपर एक्सप्लेनेशन देने की अप्रॉक्स टाइमिंग क्या है एंड हिंदू न्यूज़पेपर पढ़ने का बात करंट अफेयर के लिए। देखिए अप्रॉक्स टाइमिंग दस से साढ़े दस बजे, और कोई और सोर्स the Hindu newspaper पढ़ना है बाद में रीडिंग नहीं करनी है, विजन आई एस पर आप पढ़ सकते हैं, ठीक है।
सर 97 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट था कोऑपरेटिव वो समझ नहीं आया, पढ़ा था नोट्स बट समझ नहीं आया कि अमेंडमेंट के अकॉर्डिंग किया किया है और रिसेंट मैटर क्या है। देखिए 97th constitutional amendment act fundamental right बनाता है कि हम कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ बना सकते हैं, मतलब हर जगह कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ बना सकते हैं। और रिसेंट में एक गाइडलाइन इसमें हटा क्या दी कि पहले स्टेट का कंट्रोल हुआ करता था कि पूरा जो कितनी गाइडलाइंस बनाएंगी, अब सेंटर ने कहा कि आप अच्छे से डिले वगैरह करा दे रहे हो, इलेक्शन अच्छे से टाइम पे नहीं करवा रहे हो, तो इसका कंट्रोल अभी हम करेंगे। तो ये फेडरल स्ट्रक्चर को वॉयलेट करता है। जुडिशरी कोर्स टू नो। चलिए आज की इस वीडियो में इतना ही करेंगे। Thank you.